कि उसकी ख्वाहिशों की तो कोई इम्तिहान ही न थी। वो ऊंचे ऊंचे मकामों पर बढ़ता गया, लाशों की सीढ़ियां चढ़ता गया। जिसे खुदा कहलाने का शौक़ था वो मरघट का मसीहा बनता गया, बनता गया। आज खाई खिंच चुकी है, भाई भाई का खून पीना चाह रहा है। मतलब भाई और भाई के हाथ में जो बंदूक दिला दे वो है नरेंद्र मोदी। इतना संवेदनहीन प्रधानमंत्री हिंदुस्तान के इतिहास में आज तक नहीं आया है। अगर इस नफरत की विचारधारा को नहीं रोका गया, नहीं अंकुश लगाया गया, विराम नहीं लगाया गया, तो पूरा देश जलना अभी बाकी है, पूरा देश जलना अभी बाकी है। असम राइफल्स ने मना कर दिया, गोरखा ने मना कर दिया कि हम मणिपुर नहीं जाएंगे अपने भाइयों को बचाने के लिए। ये कौन सा भारत बना रहे हो? आज आप जाके देखिए कि एक मैतई एक कुकी के जान के लिए प्यासा है। और आज अभी कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में आप लोगों ने वक्तव्य सुना डेलीगेशन का जो मणिपुर गया था। आज खाई खिंच चुकी है, भाई भाई का खून पीना चाह रहा है। आप इस तरीके का भारत बनाना चाहते हो? मैतई लोग जो है वो अपने लोगों की सुरक्षा कर रहे हैं हाथ में बंदूक लेके, और जो है कुकी लोग अब पहाड़ों पर अपनी जो है सुरक्षा कर रहे हैं। मतलब भाई और भाई के हाथ में जो बंदूक दिला दे वो है नरेंद्र मोदी, जो भाई भाई को फूट डालो बांट दे वो है भाजपा, वो है आरएसएस। और मुझे कहने में कोई डर नहीं है कि भाजपा के जो आरएसएस के संगठन हैं, जो मणिपुर में जिन्होंने बीरेन सिंह को जो है मुख्यमंत्री बनाने का काम किया, इन्हीं लोगों ने वहां पर जो है हिंसा भड़काने का भी काम किया। और इसकी जांच, और आज तो देखिए कितना बड़ा तमाचा नरेंद्र मोदी की सरकार पर, डबल इंजन की सरकार पर जो है न्यायालय ने, सुप्रीम कोर्ट ने मारा है कि आज जो है डीजीपी को तलब किया है। आप बताइए कि इतना बेशर्म प्रधानमंत्री, इतना इतना संवेदनहीन प्रधानमंत्री हिंदुस्तान के इतिहास में आज तक नहीं आया है। और अगर मेरे भाई मुझे डर है कि अगर ये 24 में भी आया तो आज तो एक पाकिस्तान है, इसी हिंदुस्तान में सैकड़ों पाकिस्तान ये भाजपा और आरएसएस बनाएगी, भाई को भाई से लड़ाएगी। अंग्रेज चले गए, लेकिन अंग्रेज़ों के मुखबिर, अंग्रेज़ों के जो है हम रहनुमा दलाल आज जो है देश को बांटने का काम कर रहे हैं और फूट डालो राज करो की नीति अपना रहे हैं। और ये अभी हरियाणा में हो रहा है। अभी हरियाणा सबसे बड़ा उदाहरण, अभी नया नया उदाहरण है, जिस तरीके से नूह में भाइयों को भाइयों से लड़ाया जा रहा है। और 24 आ रहा है मेरे भाई, 24 आ रहा है। अभी मणिपुर तो झांकी है। अगर इस नफरत की विचारधारा को नहीं रोका गया, नहीं अंकुश लगाया गया, विराम नहीं लगाया गया, तो पूरा देश जलना अभी बाकी है, पूरा देश जलना भी बाकी है।
अतुल जी, महिलाओं के मैं मुद्दे पे वापस आना चाहता हूँ कि इस वक्त जो है कैबिनेट में इतिहास में सबसे ज़्यादा महिला जो है मंत्री हैं, हमारी वित्त मंत्री हैं, महिला बाल विकास मंत्री हैं, 80 महिला सांसद हैं इन टोटल।
80 महिला सांसद हैं।
तब भी ऐसी सिचुएशन है और महिला मंत्री वो भी सवाल के जवाब देने को राजी नहीं है। स्मृति ईरानी आती हैं तो केवल चिल्ला के चली जाती हैं।
देखिए, मैं स्मृति ईरानी को एक, हालांकि महिला है, लेकिन मैं समझता हूं कि उनके अंदर की आत्मा मर चुकी है और सत्ता के घमंड में अंधी गूंगी बहरी हो चुकी है। स्मृति ईरानी को जितनी भी उनकी मजम्मत की जाए, जितनी भी मुखालफत की जाए, आज ये बताइए ना कि जिस देश में महिला एक महिला के लिए नहीं खड़ी हो सकती है, जिस देश में आज महिला अगर महिला के लिए नहीं बोलेगी तो बताइए ना कि महिला कैसे उसका फिर उसकी समस्याओं का निस्तारण होगा। आप समझिए, हम तो बार-बार बता रहे हैं कि कठपुतली आज नेता बनाए जा रहे हैं। आज, आज इनके, अगर इनके अंदर थोड़ी भी शर्म होती स्मृति ईरानी जी के अंदर, तो आज ये इस्तीफा देती। और ये भी किसी बेटी की जो है माँ है। एक बात मेरे भाइयों समझो, स्मृति ईरानी जी आप भी इस बात को समझिए कि आप भी किसी, आप भी किसी बेटी की माँ है। और जब अपराधी अपराध करता है, जब लड़कियों को जो है इस देश में नंगा किया जाता है, तो अपराधी और भीड़ ये नहीं देखता कि स्मृति ईरानी की लड़की है कि अतुल त्रिपाठी की बहन है कि जो है नरेंद्र मोदी के रिश्तेदार है। वो अपराध करता है, वो बलात्कार करता है। और इन सब राजनीति के बीच में इस देश की महिलाओं की अस्मिता, इस देश की महिलाओं की इज्जत को आज हर बढ़ते दिन के साथ, हर बीतते दिन के साथ जो है रसातल में लेके जाया जा रहा है। अभी एनसीआरबी का डेटा आया है कि तेरह लाख महिलाएं, तेरह लाख महिलाएं भाई साहब दो हज़ार सत्रह से लेके दो हज़ार तेईस के बीच में गायब हो गई हैं, जिनमें से चालीस हज़ार से ज़्यादा महिलाएं जो है वो गुजरात से जो है गायब हो गई। कहाँ महिलाओं की ट्रैफिकिंग हो रही है, क्यों इस देश की? और अभी मैं कह तो रहा हूं मेरे भाई कि मैं देशद्रोही घोषित हो चुका हूं, गद्दार घोषित हो चुका हूं, सिर्फ इसीलिए क्योंकि मैंने भारत माता की इन पहलवानों की, पहलवान बहनों के लिए जो है लड़ाई लड़ी। आज ये जो पहलवान बहनें निराश होकर के अपने घरों की तरफ लौट गईं, तो ये मत समझो कि नरेंद्र मोदी जीत गया, ये मत समझो कि बृजभूषण जीत गया। वो लाखों महिलाओं की हार है कि आज बृजभूषण खुलेआम घूम रहा है। आज बीरेन्द्र सिंह जिसने पूरा मणिपुर जलाया, क्या प्रधानमंत्री के अंदर जो है वो है कि बीरेन्द्र सिंह को जो है बर्खास्त नहीं करते, वहां राष्ट्रपति शासन क्यों नहीं लागू करते? आज जो है पूरा विपक्ष जाकर के वहां पर रो रहा था। मणिपुर में सड़ी लाशें सड़ रही हैं साहब, लाशें सड़ रही हैं मणिपुर में, लेकिन ये प्रधानमंत्री वहाँ जो है, उचित फोर्स नहीं भेज रहा है। और पहली बार ऐसा हुआ है कि जब हिंसा भड़की मणिपुर में, ये बात आप दिखाइए और चलाइए कि पहली बार असम राइफल्स ने मना कर दिया, गोरखा ने मना कर दिया कि हम मणिपुर नहीं जाएंगे अपने भाइयों को बचाने के लिए। ये कौन सा भारत बना रहे हो? आज मैं ये चंद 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 लाइनें नहीं, इल्ज़ाम नहीं है, आप अग्निवीर ले आते हो।
सेना पे बहुत बड़ा इल्जाम है ये।
आज जब चाइना लगातार ज़मीनें जो है कब्जा कर रहा है, मुझे तो लगता है, और ये इस बात को मैं कह रहा हूं, हालांकि लंबा हो रहा है लेकिन आप सुनिए, कि जितना बड़ा विश्वासघात और गद्दारी इस देश के प्रधानमंत्री ने युवाओं के साथ की है, उतनी बड़ी गद्दारी और विश्वासघात कोई किसी प्रधानमंत्री नहीं किया। अग्निवीर आज इस समय जब विश्व युद्ध जो है is it's on the corner, world war is on the corner, तब आप अग्निवीर और अपनी सेना को कमजोर कर रहे हो। आप जो है कह रहे हो चाइना घुसा ही नहीं, कोई आया ही नहीं। तो हम बार-बार कह रहे हैं कि इस देश के बॉर्डर्स जो है खतरे में है, हिंदू खतरे में नहीं है, इस देश के बॉर्डर्स खतरे में है, इस देश की सीमाएं खतरे में हैं, क्योंकि एक ऐसी विचारधारा इस देश में है जो अपने नेबर कंट्री से वो भी नहीं करने देती है, अपने नेबर्स कंट्री से शांति बहाल भी नहीं करने देती है, और घर में तो आग लगा ही रही है। इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूं कि 24 एक बहुत बड़ा मौका है इस देश की जनता के लिए। आज जनता महंगाई से रो रही है, कराह रही है, मर रही है। आज दो वक्त की रोटी जो है, प्याज, आलू, टमाटर महंगे हो गए। आप बताइए, घरों में दो वक्त की रोटी नहीं मिल रही है लोगों को। क्या आप विश्वगुरु बनाओगे भारत को जब देश का एक से एक चौथाई जो है, आबादी भूखी सो रही है? साहब भूखे सो रहे हैं लोग। तो हम बार-बार कह रहे हैं समस्याएं अंतहीन हैं, हमें एक होना पड़ेगा और एक अतुल त्रिपाठी से अब काम नहीं होगा। अब हर घर से एक्टिविस्ट निकलने पड़ेंगे, हर घर से जो है जागरूक करने वाले लोग निकलेंगे, तब ये देश बचेगा, नहीं तो ये देश नहीं बचेगा। अंत में बस यही कहूँगा, चंद लाइनें कहूँगा कि आज जो सत्ता है, जो राजा है उसके लिए कि उसकी ख्वाहिशों की तो कोई इम्तिहान ही न थी, वो ऊंचे ऊंचे मकामों पर बढ़ता गया, लाशों की सीढ़ियां चढ़ता गया, जिसे खुदा कहलाने का शौक़ था वो मरघट का मसीहा बनता गया, बनता गया। अब आपको चुनना है कि आप इंडिया की तरफ हो कि देश को जलाने वाली ताकतों की तरफ हो।